नमस्कार दोस्तों, byju's आईएएस में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 19 अगस्त 2020 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए प्रमुख एडिटोरियल्स और आलेखों पे। इसके तहत हम प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा से संबंधित कुछ अभ्यास प्रश्नों को भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की जो हमारी पहली खबर है वो दिल्ली एडिशन पेज नंबर एक से ली गई है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी से है। सबसे पहले हम इसके संदर्भ को समझ लेते हैं कि ये पूरा मामला है क्या। तो पीएम केयर्स जो कोविड नाइन्टीन के दौरान बनाया गया एक आपदा प्रबंधन फंड था, आपदा प्रबंधन कोष है। तो उस आपदा प्रबंधन कोष पीएम केयर्स को लेकर अभी हाल में ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है। तो पीएम केयर्स फंड क्या है, हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही हम ये देखेंगे कि आपदा प्रबंधन को लेकर जो भारत में दूसरे फंड्स की जो संरचना हुई है, चाहे वो नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड हो या फिर प्रधानमंत्री के तहत दूसरा फंड स्थापित हो, ठीक है, तो कौन-कौन से फंड इसमें स्थापित हैं इसको हम देखेंगे। इसमें कैग की क्या भूमिका है इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले हम पीएम केयर्स को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट का जो मत है उसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने पीएम केयर्स को लेके क्या कहा है, ठीक है। तो इसको आप इस तरीके से समझिए कि मार्च 2020 में, मार्च 2020 में कोविड नाइन्टीन की पूरी जो चुनौती हमारे सामने आ खड़ी हुई है उससे निपटने के लिए प्रधानमंत्री जी द्वारा एक नवीन आपदा प्रबंधन कोष की स्थापना की गई जिसका नाम रखा गया पीएम केयर्स। अभी जो पीएम केयर्स है अपनी स्थापना के बाद से ही आलोचना का विषय रही है और इसमें कई जो कई जो इसके आलोचक हैं उनका ये मत है कि पीएम केयर जो फंड है उसमें पारदर्शिता की कमी है। तो पारदर्शिता की कमी के इश्यू को लेकर ही बहुत सारे जो संगठन हैं वो समय-समय पर सुप्रीम कोर्ट और न्यायालयों में गए हैं और उनकी ये मांग रही है कि भारत का जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट जो हमने भारत में आपदा प्रबंधन अधिनियम जो लागू किया है 2005 का, और भारत का जो आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 का है, इसके तहत जो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड राष्ट्रीय आपदा अनुक्रिया कोष की जो स्थापना की गई है, इसको चूंकि 2005 के आपदा प्रबंधन अधिनियम के माध्यम से एक लीगल बैकिंग प्राप्त है, एक वैधानिक दर्जा प्राप्त है और इसका जो नियंत्रण है, इसका जो ऑडिट है वो कैग के द्वारा किया जाता है। इसलिए पीएम केयर फंड्स को भी उसके तहत जो खर्चे किए जा रहे हैं उसका जो नियंत्रण है, उसका जो ऑडिट है वो कैश के तहत, कैग के तहत किया जाना चाहिए और इसको जो है एनडीआरएफ के दायरे में लाया जाना चाहिए। तो पीएम केयर फंड को कैग की ज़रूरत है अथवा नहीं, क्या इसको एनडीआरएफ के दायरे में लाया जाना चाहिए अथवा नहीं, इसी को लेकर जो है एक संगठन सुप्रीम कोर्ट पहुँचा है और ये जो संगठन सुप्रीम कोर्ट पहुँचा तो इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया, इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो पूरा संदर्भ आपको समझ में आया। मैंने आपको क्या बताया कि पीएम केयर फंड को लेकर जो है सुप्रीम कोर्ट ने अभी फैसला दिया है और फैसले के अनुसार सुप्रीम कोर्ट का ये मानना है कि जो पीएम केयर फंड है वह बाकी दूसरे फंड से अलग है, इसलिए कैग से इसके ऑडिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें मुख्य रूप से सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला ये किया है कि जो राष्ट्रीय आपदा अनुक्रिया कोष है एनडीआरएफ, जिसकी स्थापना राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत की गई है, वो फंड और जो पीएम केयर फंड है दोनों अलग इनिशिएटिव हैं, दोनों अलग निकाय हैं, दोनों अलग जो हैं चीज़ें हैं। इसलिए पीएम केयर्स फंड की राशि को एनडीआरएफ में हस्तांतरित करना अथवा एनडीआरएफ से कोई राशि को पीएम केयर फंड में डालना जो है वो दोनों अलग-अलग बातें हैं और दोनों ही मामले जो है देखने को ऐसा नहीं मिले हैं। इस वजह से इन दोनों को मिलाने का कोई प्रासंगिकता नहीं है। यानी कह रहे हैं कि दोनों, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि एक तो ये कहा कि दोनों जो फंड है वो अलग है, इसलिए दोनों को अलग ट्रीट करने की जरूरत है। पीएम केयर्स जो फंड है वो मूल रूप से एक सार्वजनिक दान पे चलने वाली संस्था है। ठीक है, इसको कहा जाता है पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट। वो एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है और चूँकि जो ये संस्था है वो स्वैच्छिक रूप से जो राशि है, लोगों से जो राशि है वो एक्सेप्ट कर रही है, साथ ही इसको किसी भी प्रकार की संसदीय सहायता नहीं प्राप्त हो रही है, किसी भी प्रकार की बजटीय सहायता प्राप्त नहीं हो रही है, इसलिए पीएम केयर फंड को एनडीआरएफ में ट्रांसफर करने की कोई सूचना नहीं है, इसलिए इसको अलग रखने की आवश्यकता है। इसके अलावा जो दान करता है, जो दान दे रहे हैं, चाहे वो पीएम केयर फंड में दान कर रहे हों या नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड में दान कर रहे हों, वो जो हैं उनके सामने एक विकल्प है, वो अपनी स्वेच्छा से किसी भी फंड में दान करने के लिए स्वतंत्र हैं। इसके चलते इसमें कैग ऑडिट की आवश्यकता नहीं है और चूँकि यह एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है और इसको कोई बजटीय सहायता प्राप्त नहीं होती है, इसलिए इसको पब्लिक अथॉरिटी के दायरे में लाया जाना सही नहीं है। ठीक है, पब्लिक अथॉरिटी के दायरे में इसको इसलिए लाया जाना सही नहीं है क्योंकि इसको किसी भी प्रकार की सहायता, जो सरकारी सहायता है वो प्राप्त नहीं हो रही है, इसी के चलते इसके कैग की ऑडिट की भी जरूरत नहीं है। ठीक है, इसके अलावा जो है कोर्ट ने कुछ और बातें भी कही हैं जिसमें जिसमें विभिन्न एनजीओज वगैरह ने सर, सुप्रीम कोर्ट से ये अपील की थी कि कोविड 19 से निपटने के संदर्भ में कुछ और गाइडलाइंस को जारी किए जाने की ज़रूरत है। इसमें कुछ न्यूनतम मानकों को निर्धारित करने की ज़रूरत है। न्यूनतम मानकों के तहत जो है यह स्थापित किया जाना चाहिए कि कोई भी खर्च किया जाए, चाहे वो पीएम केयर फंड के तहत किया जाए या किसी और के तहत किया जाए, उसमें कुछ गाइडलाइंस होनी चाहिए, कुछ पारदर्शिता होनी चाहिए। तो इस पर भी सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि कोविड 19 से निपटने के लिए हमें कोई नई राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन नियोजन की ज़रूरत नहीं है। मार्च से लेकर अब तक जो जितने भी गाइडलाइंस वगैरह दिए गए हैं, ठीक है, गाइडलाइंस वगैरह जारी किए गए हैं, या फिर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत जितने भी कार्य किए गए हैं वो पर्याप्त हैं और इन्हीं को आगे और बेहतर करने की ज़रूरत है। विशेषकर आपदा प्रबंधन अधिनियम की जो धारा 12 है या सेक्शन 12 है, वो इस संदर्भ में महत्वपूर्ण प्रावधान करती है, जिसमें ये कहा गया है कि अगर कोई भी आपदा की स्थिति होगी तो नागरिकों को न्यूनतम सुविधाएँ प्रदान की जानी चाहिए। अभी जो न्यूनतम सुविधाएँ हैं वो केंद्र सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसमें लोगों को जो बेघर हुए लोग हैं उनको शरण देने की कोशिश की जा रही है, उनको भोजन देने का प्रयास किया जा रहा है, स्वच्छ पेयजल का प्रावधान है, उनको मेडिकल सहायता दी जा रही है और उनकी स्वच्छता आदि का भी ध्यान रखा जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि गाइडलाइंस जो सब जारी की गई हैं वो काफ़ी पर्याप्त हैं और कोई नवीन गाइडलाइन की ज़रूरत नहीं है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हम एक से दो लाइन में समाप्त करें तो इस तरीके से कह सकते हैं कि जो पीएम केयर फंड है वो एक सेपरेट एंटिटी है और सेपरेट एंटिटी होने के चलते चूंकि इसको बजट सहायता नहीं मिल रही है इसलिए इसके कैग की आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात क्या है कि जो आपदा प्रबंधन अधिनियम 2015 का सेक्शन 12 है उसके तहत पर्याप्त प्रावधान किए गए हैं, जिसके चलते कोई नई गाइडलाइंस की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये पूरा एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जिसमें पीएम केयर फंड को लेकर जो पूरा विवाद उत्पन्न हुआ है उसको आप सुप्रीम कोर्ट के नजरिए को इससे समझ सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करने जा रहे हैं कि जो आपदा प्रबंधन के संदर्भ में जो अलग-अलग जो फंड स्थापित हुए हैं वो कौन-कौन से फंड्स हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण फंड है राष्ट्रीय आपदा अनुक्रिया कोष, या इसको इंग्लिश में कहा जाता है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड। ये जो एनडीआरएफ है इसकी स्थापना राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 46 के तहत की गई है और इसके तहत 2005 के अधिनियम के पारित होने के पहले जो राष्ट्रीय आपदा आकस्मिकता निधि थी, नेशनल कैलेमिटी कंटिजेंसी फंड, इसी का नाम बदल के कर दिया गया नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड, राष्ट्रीय आपदा अनुक्रिया कोष। ठीक है, अगर भारत सरकार के दृष्टिकोण से इसको देखा जाए तो जो एनडीआरएफ है, एनडीआरएफ जो है वो सरकार के पब्लिक अकाउंट का शामिल होता है, ठीक है। पब्लिक अकाउंट में क्या होता है, तो पब्लिक अकाउंट में सरकार जो है बैंकर के रूप में काम करती है। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ दो में जो है इसकी परिभाषा दी गई है, जिसमें जो कोई भी व्यय किया जाता है एनडीआरएफ से होने वाला जो भी व्यय है उसको संसद के पूर्व अनुमोदन की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। अगर आप अगर पॉलिटी के बारे में अगर आप थोड़ी सी चर्चा करें तो ये आप पाएंगे कि मूल रूप से जो है एक भारत की संचित निधि होती है, जिसमें भारत को जितने भी आय होती है, भारत सरकार को कितनी भी आय होती है वो संचित निधि में इकट्ठा होती है और संचित निधि से एक रुपया भी जो है बिना संसद की पूर्व सहमति के, बिना संसद की अनुमति के जो है निकाला नहीं जा सकता। वहीं दूसरी ओर अगर कोई फंड लोक लेखा खाते का भाग होता है, पब्लिक अकाउंट्स का भाग होता है, तो उसमें सरकार जो होती है वो एक तरीके से बैंकर के रूप में काम करती है और इससे पैसा निकालने के लिए या खर्च करने के लिए संसद के अनुमोदन की आवश्यकता नहीं होती। तो ये जो नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड है वो लोक लेखा खाते के तहत शामिल है, जिसमें संसद को अनुमोदित करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मूल रूप से जो इसकी स्थापना है वो आपात के टाइम हम बेहतर ढंग से अनुक्रिया कर सकें, बेहतर ढंग से प्रतिक्रिया कर सकें, हम राहत और पुनर्वास के जो खर्च हैं उसको पूरा कर लें, इसके लिए जो है मूल रूप से इसकी स्थापना की गई है, जिसे केंद्र सरकार द्वारा प्रबंधित किया जाता है, ठीक है। कभी-कभी किसी-किसी इस अवसर पर जो है एनडीआरएफ के द्वारा नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड के माध्यम से राज्यों को भी सहायता दी जाती है और राज्यों के स्तर पर जो फंड होता है जिसे स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड कहा जाता है, उसको भी एनडीआरएफ के माध्यम से आपूर्ति की जा सकती है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मान लीजिए, अगर उड़ीसा में मान लीजिए कोई बाढ़ आई, उड़ीसा में मान लीजिए चक्रवात की स्थिति आई और उड़ीसा सरकार के जो स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फंड है उसमें अधिक धनराशि नहीं है, तो केंद्र सरकार एनडीआरएफ के अपने खाते से एसडीआरएफ को पैसा ट्रांसफर कर सकती है, ठीक है। इसके चलते होता क्या है कि केंद्र के स्तर पे चाहे आपदा आए, चाहे राज्यों के स्तर पे आपदा आए, दोनों ही स्तरों पर जो है धन की कमी ना हो पाए, इसके लिए एनडीआरएफ की स्थापना की गई है और इसके लिए जो है एसडीआरएफ की स्थापना की गई है, ठीक है। तो एनडीआरएफ क्या है इसको समझने की जरूरत है, क्योंकि इसको आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत लीगल बैकिंग प्राप्त है, ठीक है। विधिक जो है आधार इसका है, ये ध्यान में रखना है।
अब इसका जो वित्तीयन होता है वो कुछ व्यक्तियों पर उपकर लगा के, ठीक है, कर के ऊपर कर लगा के, या फिर उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क से किया जाता है, ठीक है। वर्तमान में जो है इसके लिए एक विशिष्ट प्रकार की एक ड्यूटी लगाई जाती है, शुल्क लगाया जाता है, जिसे कहा जाता है राष्ट्रीय आपदा आकस्मिक शुल्क, नेशनल कैलेमिटी कंटीजेंसी फंड। और अगर ज़रूरत होती है तो बजटीय सहायता भी इसमें दी जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक तो हम राज्यों को सहायता दे रहे हैं, ठीक है, दूसरी बात क्या हुई कि हमने जो है एक शुल्क लगा रखा है, नेशनल कैलेमिटी कंटीजेंसी ड्यूटी, ठीक है, राष्ट्रीय आपदा आकस्मिक शुल्क, जिससे इसकी वित्तीयन होता है और हम चाहें तो बजटीय सहायता भी दे सकते हैं, ठीक है। इसकी जो निगरानी है वो मुख्य रूप से गृह मंत्रालय द्वारा की जाती है और इसका जो कैग जो है वो समय समय पर इसके खातों का ऑडिट करता है। तो यही कारण है कि एनडीआरएफ के मामले में ज़्यादा पारदर्शिता दिखाई देती है, एनडीआरएफ के मामले में जो सरकार है वो ज़्यादा उत्तरदायी दिखाई देती है। यही कारण है कि कई लोग मांग कर रहे हैं कि जो पीएम केयर्स है उसको एनडीआरएफ के तहत स्थापित कर दिया जाना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब हम बात कर लेते हैं पीएम केयर्स फंड के बारे में। पीएम केयर फंड क्या है इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो इसका फुल फॉर्म है प्राइम मिनिस्टर, पीएम से prime minister citizen assistance and relief in emergency situations, ठीक है। पीएम केयर्स का फुल फॉर्म क्या हो गया? पीएम से हो गया प्रधानमंत्री या फिर prime minister citizen assistant and relief, ठीक है, citizen assistant and relief in emergency situations, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। अगर हिंदी में देखें तो कह सकते हैं आपात स्थितियों में प्रधानमंत्री नागरिक सहायता व राहत कोष, ठीक है, पीएम केयर्स के नाम से भी याद रख सकते हैं, इसका फुल फॉर्म भी देख सकते हैं। इसका गठन मुख्य रूप से मार्च 27 को, मार्च 27 2020 को कोविड 19 की परिस्थितियों से निपटने के संदर्भ में किया गया था और इसके तहत न केवल कोविड से संबंधित सहायता दी जाती है बल्कि इसके तहत जो वैक्सीन डेवलपमेंट का जो कार्यक्रम हो रहा है उसको भी इससे मदद दी जाती है। इसके अलावा जो बहुत बड़ी संख्या में जो श्रमिकों का जो प्रवास देखा गया, इंटरनल माइग्रेशन देखा गया, उसमें सहायता करने के लिए इसका उपयोग किया गया है, ठीक है। इसके प्रशासनिक तंत्र के तहत बात करें तो प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं और इसका जो पूरा जो प्रशासन है वो एक ट्रस्ट के माध्यम से, ट्रस्टियों के एक समूह के माध्यम से किया जाता है, जिसमें प्रधानमंत्री पदेन अध्यक्ष के रूप में काम करते हैं, जबकि भारत के रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और वित्त मंत्री पदेन अन्य सदस्य होते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि पीएम हैं और उनके साथ जो हैं हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, हमारे होम मिनिस्टर हैं और हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं। ये सब मिलकर जो हैं वो पीएम केयर्स के ट्रस्टी के रूप में काम करते हैं।
अब ये जो पीएम केयर्स है, ये आपको मालूम ही होगा कि हर व्यक्ति या हर संगठन जो है वो इसमें स्वैच्छिक योगदान कर सकता है, ठीक है। और चूंकि इसको विदेशी अंशदायी विनियमन अधिनियम यानी विदेशों से फंडिंग पे छूट दी गई है, यही कारण है कि अगर कोई विदेश में स्थित कोई व्यक्ति है या संगठन है वो भी पीएम केयर्स में अपना योगदान कर सकता है, ठीक है। क्योंकि ये पूरा स्वैच्छिक योगदान पे आधारित संस्था है, इसी के चलते इसको कोई बजटीय सहायता नहीं दी गई है और यही जो है तर्क दिया गया था पीएम केयर्स को कैग से ऑडिट करने के संदर्भ में, ठीक है। इसका जो वितरण है, इसमें पैसा कैसे खर्च किया जाना है वो इस ट्रस्टी के द्वारा निर्धारित नियमों से किया जाता है, जिसमें प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और वित्त मंत्री मिलकर निर्णय लेते हैं। इसके तहत जो व्यक्ति दान करते हैं उनको आईटी एक्ट 1961 के तहत 100% छूट मिलती है। यही कारण है कि बड़ी मात्रा में लोगों ने पीएम केयर्स में दान किया है। इसके अलावा जो इसका ऑडिट है वो भविष्य में जो ट्रस्टी हैं उनके द्वारा जो नियुक्त ऑडिटर्स किए जाएंगे उनके द्वारा किया जाएगा, ठीक है। तो अभी पीएम केयर फंड का ऑडिट किसके द्वारा किया जाने वाला है इसको लेकर अभी पूरी तरीके से स्पष्टता नहीं हुई है, लेकिन ऑडिट के संदर्भ में जो भी निर्णय लिया जाएगा वो प्रधानमंत्री और उनके ट्रस्टियों के द्वारा लिया जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको समझ लेनी है पीएम केयर्स के बारे में। इसके अलावा एक तीसरा और फंड काम करता है भारत में जिसको समझने की जरूरत है, जिसका नाम है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष, ठीक है, prime minister national relief fund, ठीक है। तो कितने फंड हो गए? एक तो हो गया prime minister national relief fund, एक हो गया, दूसरा हो गया पीएम केयर्स, दूसरा फंड हो गया, और तीसरा हो गया नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड। ये तीनों के तीनों जो फंड हैं वो इंपॉर्टेंट हैं जो आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है। तो जो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष है इसका गठन 1948 में जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया था, ताकि जो पाकिस्तान से जो शरणार्थी आए हैं उनकी सहायता की जा सके, ठीक है। जब शरणार्थियों की समस्या का समाधान हो गया तो वर्तमान में जो इसका प्रयोग है वो बाढ़, भूकंप आदि आपदाओं से राहत के संदर्भ में। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को किसी प्रकार की चिकित्सा सहायता चाहिए होती है, जैसे कि हार्ट सर्जरी के लिए सहायता चाहिए, किडनी प्रत्यारोपण के लिए सहायता चाहिए, तो उसके लिए भी जो है नेटवर्कों के माध्यम से, हॉस्पिटल के नेटवर्कों के माध्यम से जो है इसमें सहायता दी जाती है, ठीक है। इसके लिए बहुत सारे अस्पतालों की पहचान की गई है और जो व्यक्ति जो है इसके तहत सहायता प्राप्त करना चाहता है वो जो है इन अस्पतालों के माध्यम से सहायता प्राप्त कर सकता है, ठीक है।
अगर प्रशासनिक तंत्र के बारे में बात किया जाए तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं, जिसके, जिस तरीके से पीएम केयर्स के अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री हैं। और इसमें जो है आयकर एक्ट के तहत इसे भी एक ट्रस्ट के रूप में स्वीकृति दी गई है। ठीक है, इसमें भी जो है विभिन्न व्यक्ति और संस्थान स्वैच्छिक योगदान कर सकते हैं और इसमें विदेशों से भी योगदान स्वीकार किया जा सकता है। ठीक है, जो कोष का जो वितरण है वो प्रधानमंत्री के विवेकाधीन पे निर्भर होता है और इसमें जो दान है वो आईटी एक्ट के तहत छूट प्राप्त होता है। ठीक है, अब इसका जो ऑडिट है वो एक स्वतंत्र लेखा परीक्षक द्वारा किया जाता है और वर्तमान में SAARC and associates chartered accountants जो हैं एक, एक, एक संस्था है, उसके द्वारा जो है इसका अकाउंटेंट जो है किया जाता है, लेखा परीक्षण किया जाता है। तो हमने क्या जाना, हमने तीन संस्थाओं के बारे में जाना और इसमें एक चीज़ हमें, हमें समझ में आई कि जो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड है केवल वही वो एकमात्र ऐसी संस्था है, एकमात्र ऐसा ट्रस्ट है जिसको लीगल बैकिंग प्राप्त है, जिसको वैधानिक दर्जा प्राप्त है। यही कारण है कि इसको पारदर्शिता के मामले में सर्वाधिक विश्वसनीय माना जाता है। ठीक है, तो ये कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हुई। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर एक और पेज नंबर आठ में छपे हुए एक दूसरे आर्टिकल की, जिसमें चीन से आने वाली एफडीआई के मसले पर चर्चा की गई है। ठीक है, उल्लेखनीय है कि हाल के वर्षों में जो चीन से जो भारत में एफडीआई है, चीन से भारत में जो विदेश नीति है, एफडीआई है, वो जो है बड़ी संख्या में बढ़ी है और विशेषकर जो है जो टेक्नोलॉजिकल क्षेत्र हैं, तकनीकी जो क्षेत्र हैं, तकनीकी स्टार्टअप वाले क्षेत्र हैं, वहाँ से चीन में बड़ी मात्रा में निवेश किया है, जैसे कि पेटीएम वगैरह। लेकिन समय-समय पर ये तकनीकी निवेश पर जो है प्रश्न खड़े किए जाते रहे हैं। इसी को समझने की ज़रूरत है, जिसमें इस आर्टिकल में चर्चा की गई है। ठीक है, तो इसको समझने की कोशिश करते हैं। संदर्भ मैंने आपको क्या बताया कि हुआ क्या कि चीन से जो है लगातार जो एफडीआई आ रहा था और ये जो एफडीआई है इसको लेकर कई लोगों ने चिंताएँ व्यक्त की थी कि कहीं ऐसा ना हो कि चीन जो है किसी भारत की कंपनी को खरीद के जो है अपने नाम पे कर ले और बाद में जो है राष्ट्रीय सुरक्षा के समक्ष खतरे उत्पन्न हो जाएँ। यही कारण है कि चीन से आने वाली एस डी एफ डी I पर प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पर सरकारी नियंत्रण को करने के लिए मार्च के बाद, सॉरी, अप्रैल 2020 में, अप्रैल 2020 में एक संशोधित एफडीआई नीति घोषित की गई, जिसमें चीन से आने वाले एफडीआई को नकारात्मक रूप से प्रभावित करने का प्रयास किया गया है। ठीक है, अब इसका एक उदाहरण जो है इसके आलेख में दिया गया है कि किस प्रकार से अप्रैल में जो नियम, नियम चेंज हुए हैं एफडीआई को लेकर, उसके चलते चीन से आने वाले निवेश पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। ठीक है, इसको जो है इस आर्टिकल में बताया गया है। जैसे कि अब चीन का जो है एक प्रमुख कार निर्माता एक कंपनी है, एक प्रमुख ऑटोमोबाइल कंपनी है जिसका नाम है Great Wall Motors. Great Wall मतलब चीन की महान दीवार।
तो ग्रेट वॉल मोटर्स नाम की एक कंपनी है। अब ये जो ग्रेट वॉल मोटर नाम की कंपनी है, ये महाराष्ट्र में एक इकाई खरीदना चाहती है, कार बनाने की एक यूनिट खरीदना चाहती है। और ये यूनिट किसकी है? तो ये अमेरिका की एक कंपनी की है जिसे कहा जाता है जनरल मोटर्स इंडिया। ठीक है, जनरल मोटर जो है, जो बहुत सारी कारों का उत्पादन करती है, अब जो है वो धीरे धीरे जनरल मोटर्स को जो है भारत में इतना ज़्यादा लाभ नहीं हुआ, इसलिए वो भारत के बहुत सारे जो उसके प्लांट्स वगैरह थे कार बनाने के, वो जो है बेच रही है। तो उसने क्या किया, उसने अपनी भारत में, महाराष्ट्र में जनरल मोटर्स की महाराष्ट्र में एक कार बनाने की फैक्ट्री थी, उस कार बनाने की फैक्ट्री को उसने एक चीन की कंपनी को बेच दिया जिसका नाम था ग्रेट वॉल मोटर्स। तो जब इस ग्रेट वॉल मोटर्स ने उस कंपनी को खरीद लिया तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यह जो है एफडीआई लेके आ रहा है, विदेशी निवेश लेके आ रहा है भारत में। अब चूंकि ये जो है चीनी कंपनी है, इसी के चलते जो है इसको अनुमति की आवश्यकता थी, ठीक है, अनुमति की आवश्यकता थी, जो अनुमति इसको बहुत समय तक नहीं मिल पाई है, बावजूद इसके कि जनवरी 2020 में ही इसकी घोषणा कर दी गई थी। कहने का मतलब क्या हुआ कि अप्रैल में जो है हमने एफडीआई नीति घोषित की, जिसके चलते चीन के एफडीआई पर हमने नियंत्रण लगाने का प्रयास किया, लेकिन इसका नकारात्मक प्रभाव देखा जा रहा है चीन से आने वाले एफडीआई पर, और कई सारे जो एफडीआई प्रपोजल्स हैं जिसमें 200 से ज़्यादा चीनी निवेश के प्रस्ताव हैं, उनको अभी भी सुरक्षा क्लियरेंस का इंतज़ार है। ठीक है, अब इसके चलते हुआ क्या है कि निवेश जो है नकारात्मक रूप से प्रभावित हुआ है और खुद ग्रेट वॉल मोटर्स द्वारा भारत में एक बिलियन डॉलर से अधिक की निवेश की घोषणा की गई थी, लेकिन चूंकि अभी तक कोई स्वीकृति ही नहीं मिली है, इसके चलते जो प्रोजेक्ट है वो अभी मुश्किल में पड़ता नजर आ रहा है। ठीक है, अब हम जो है इस पूरी पृष्ठभूमि में ये देख लेते हैं कि जो अप्रैल में जो हमने नीति घोषित की, ठीक है, अप्रैल में जो हमने एफडीआई नीति घोषित की, उसमें ऐसे कौन से प्रावधान किए गए जिसके चलते जो चीनी निवेश था उसको जो है हमने विनियमित करने की कोशिश की। तो हुआ क्या कि संशोधित प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो अप्रैल 2020 में किया गया, उसके तहत ये कहा गया कि यदि कोई अनिवासी हो, ठीक है, नॉन रेजिडेंट हो, वो भारत में निषिद्ध क्षेत्र को छोड़ के सभी क्षेत्रों में जो है निवेश कर सकता है। यानी भारत में अगर जो निषिद्ध क्षेत्र हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, निषिद्ध क्षेत्रों को छोड़ के सभी क्षेत्रों में किसी भी अनिवासी इकाई के द्वारा निवेश किया जा सकता है। यद्यपि अगर वो अनिवासी इकाई बांग्लादेश या पाकिस्तान की हुई तो उसको सरकारी अनुमति की ज़रूरत मिलेगी। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि भारत में अधिकांश क्षेत्रों को एफडीआई के लिए अब खोल दिया गया है, जिसमें बांग्लादेश और पाकिस्तान को छोड़कर जो है सभी लोग निवेश कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन इसमें एक शर्त लगाई गई शर्त क्या लगाई गई? शर्त ये लगाई गई कि अगर भारत के साथ कोई भूमि साझा करने वाला जो देश है वो अगर निवेश करेगा तो वो केवल सरकारी मार्ग से करेगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अप्रत्यक्ष रूप से हमने चीन पर नियंत्रण लगाया, क्योंकि चीन के साथ हमारी सीमा साझा होती है, और ये कहा कि अगर चीन से कोई निवेश आ रहा है तो उसके लिए सरकार की अनुमति लेनी होगी। ठीक है, अब एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये कहा गया कि अगर भारत में स्थित किसी कंपनी में कोई एफडीआई निवेश होता है और उस एफडीआई निवेश के चलते कंपनी की ओनरशिप में, यानी कंपनी के मालिकाना स्वरूप में, कंपनी के ओनरशिप या कंपनी के मालिकाना स्वरूप में अगर कोई परिवर्तन होता है तो उसको करने के लिए भी जो है सरकार की अनुमति लेनी पड़ेगी। तो किया क्या गया? पहला तो ये किया गया कि भाई चीन से जो निवेश आ रहा है उसके लिए सरकारी अनुमति होनी चाहिए, अब गवर्नमेंट की अनुमति लेनी पड़ेगी। दूसरा, अगर कोई चीन से निवेश आया और उसने वहाँ भारत की कोई कंपनी खरीद ली, ठीक है, उसको जो है किसी चीनी व्यक्ति के नाम हो गई या वो किसी चीनी कंपनी के नाम हो गई, तो इसकी भी अनुमति जो है सरकार से लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो पूरी तरीके से कोशिश ये की गई कि सरकार के नियंत्रण में रहे एफडीआई की नीति, चीन से आने वाला एफडीआई। अब ऐसा क्यों जरूरत हुआ? तो भाई पिछले पाँच साल में ये देखा गया है कि विशेष रूप से जो भारत के टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स हैं जैसे कि पेटीएम वगैरह, उसमें चाइनीज निवेश में बहुत वृद्धि देखी गई है। जैसे कि 2015 में ये जो निवेश था लगभग डेढ़ बिलियन डॉलर था, डेढ़ बिलियन अमेरिकी डॉलर, 2019 तक बढ़ के ये 26 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। यानी चीन जो है पिछले पाँच साल में टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स में बहुत तेजी से निवेश कर रहा है। ठीक है, अब कोविड नाइन्टीन के चलते ये आशंका जाहिर की जा रही थी, लोग ये सोचने पे विवश हो गए थे कि चूंकि कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारी कंपनियों को घाटा हुआ है, तो कहीं ऐसा ना हो कि चीन जो है अपना निवेश करके उन कंपनियों को शत्रुतापूर्ण और अवसरवादी रूप से अधिग्रहित कर ले। इसका मतलब क्या हुआ कि मौके का फायदा उठा के वो जो है कहे कि आप ऐसा करो कि अपनी कंपनी जो है हमें बेच दो और इतना पैसा रख लो। तो ऐसा ना हो, इसके लिए जो है इस तरीके के नियमों को लाया गया। इसके अलावा जो चीनी निवेश हो रहे हैं उनको लेकर समय-समय पर डेटा सुरक्षा, जो प्रोपेगेंडा का मैकेनिज्म वो अपनाते हैं, चाइनी चीनी हितों को बढ़ावा देने के लिए प्रोपेगेंडा जो करते हैं, और जिस प्लेटफॉर्म में वो निवेश करते हैं उसको पूरी तरीके से नियंत्रित करने की कोशिश करते हैं, इसको लेकर भी बहुत सारी चिंताएं जताई जा रही थीं। ठीक है, ज़्यादातर जो निवेश किए गए हैं उसके तहत एक योजना काम कर रही है जिसका नाम है मेड इन चाइना 2025 योजना। मेड इन चाइना 2025 योजना क्या है? तो इसके तहत ये कोशिश ये की गई है कि जो दूसरे देश में जो अच्छी-अच्छी टेक्नोलॉजी है, चाहे वो ऑनलाइन सॉल्यूशन से संबंधित हो, चाहे वो गेमिंग से संबंधित हो, किसी भी तरीके की जो है सॉल्यूशन हो, किसी भी तरीके का जो प्रौद्योगिकी हो, उसको जो है खरीद लिया जाए। और इसी के तहत जो है हम अलीबाबा के द्वारा जो पेटीएम में जो अधिग्रहण किया है उसके उदाहरण को देख सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, चीन चाह रहा है कि पूरी दुनिया की अच्छी अच्छी चीज़ें जो हैं हम खरीद लें और इसके लिए वो बड़ी मात्रा में निवेश कर रहा है, जिससे सावधान रहने की ज़रूरत है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि भारत में जो पूरा जो ढांचा है निवेश को लेकर जो पूरा ढांचा है वो विकसित देशों के समान बहुत ज़्यादा सुदृढ़ नहीं है। यही कारण है कि लगातार जो है तकनीक के क्षेत्र में संवेदनशीलता बढ़ रही है, जिससे डेटा गोपनीयता की समस्या उत्पन्न खड़ी हो गई है। इसके चलते हो सकता है कि भविष्य में भारत का जो डेटा है वो चीन की कंपनियों द्वारा चीन में ले जाया गए गए ले जाया जाए, जिसका दुरुपयोग संभव है। ठीक है, इसके लिए एक कंपनी का उदाहरण दिया गया है जिसका नाम है बाइट डांस। बाइट डांस क्या है? तो ये चीन की एक कंपनी है जो चीन में सेंसरशिप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ठीक है, चीन में जो है इसने जो सेंसरशिप है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और इसने अभी हाल में ही जो भारतीय समाचार कंपनी है एक डेली हंट, उसमें 25 मिलियन डॉलर का निवेश किया है। इसका मतलब क्या हुआ कि चीन में जो कंपनी खुद सेंसरशिप में इन्वॉल्व है, अब भारत में वो निवेश कर रही है, तो अगर भारत में वो निवेश करेगी तो किस प्रकार से वो अपनी स्थितियों को लाएगी, यह भी एक चिंता का विषय है। ठीक है, अब यहाँ पे दो चीज़ें देख लेते हैं। एक चीज़ होती है उसको कहा जाता है ऑटोमेटिक रूट। ऑटोमेटिक रूट क्या होता है, और दूसरी चीज़ देख लेते हैं सरकारी मार्ग क्या होता है। तो सरकारी मार्ग के तहत ये होता है कि अगर कोई विदेश से कोई धनराशि आ रही है निवेश के रूप में तो उसमें सरकार की अनुमति लेनी होगी ज़रूर ज़रूर। ठीक है, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए आप जो है किसी इकोनॉमी के क्षेत्र में कर रहे हैं तो आपको जो वित्त मंत्रालय से मदद लेनी पड़ेगी, वित्त मंत्रालय की सहमति लेनी पड़ेगी। अगर आप मान लीजिए किसी वाणिज्य में कोई कंपनी वगैरह खरीद रहे हैं तो आपको जो है कंपनी एक्ट के तहत काम करना पड़ेगा, आपको वाणिज्य मंत्रालय से जो है सहमति लेनी पड़ेगी, आपको कॉरपोरेट मंत्रालय आदि से सहमति लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो सरकारी मार्ग का मतलब क्या हुआ कि कोई भी विदेशी निवेशक है अगर भारत में पैसा लगाएगा तो वो संबंधित मंत्रालय या विभाग की अनुमति लेगा। ठीक है, वहीं दूसरी ओर अगर वो जो स्वचालित मार्ग के तहत आ रहा है उसमें किसी प्रकार की पूर्व अनुमति लेने की ज़रूरत नहीं होती है। आप आइए निवेश करिए, उसके बाद जो है आप RBI को सूचना दे दीजिए कि हाँ हमने इतना निवेश कर दिया है। ठीक है, यानी पहले से अनुमति लेने की इसमें ज़रूरत नहीं। दूसरी तरफ अगर कोई भी विदेशी निवेश 50 बिलियन रुपए से ज़्यादा का होगा तो उसमें आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति cabinet committee on economic affair CCEA की भूमिका होगी और वही जो है ऐसे मामलों को अप्रूव करेगी। ठीक है, तो ये इस प्रकार से एफडीआई का एक ढांचा है जो भारत में अपनाने का प्रयास किया गया है।
कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे एफडीआई अभी भी अनुमति नहीं है, जिसमें लॉटरी व्यवसाय, जुआ और सट्टेबाजी, चिटफंड कंपनी, निधि कंपनी, अगर आप रियल एस्टेट में कोई निवेश करना चाहते हैं वो, इसके अलावा अगर आप देश में सिगार बनाना चाहते हैं, सिगरेट बनाना चाहते हैं, इन सब में जो है आपको एफडीआई की अनुमति नहीं है। इसके अलावा ऐसे क्षेत्रों में भी एफडीआई की अनुमति नहीं है जिनको अभी प्राइवेट सेक्टर के लिए खोला ही नहीं गया है, जैसे कि परमाणु ऊर्जा, इसको अभी तक नहीं खोला गया। रेलवे में रेलवे का जो संचालन है उसको भी नहीं खोला गया है। ठीक है, तो ये चीज़ है जो है आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। ठीक, अब हो क्या रहा था कि चीन जो है नकारात्मक रूप से लगातार टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स में निवेश कर रहा है, जिसके चलते उनका शत्रुतापूर्ण अधिग्रहण होने की जो चुनौतियाँ हैं वो बढ़ गई हैं। ठीक है, लेकिन जो एफडीआई पे हमने जो नकारात्मक रूप से प्रभाव डाला है उससे भारत में स्टार्टअप की जो फंडिंग होती थी उस पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ा है और कई कंपनियों में जो भविष्य में चाइनीज निवेश होने की बात थी वो अब अटक गई है। जैसे कि पेटीएम में अलीबाबा और निवेश करने वाला था, जोमैटो में जो है चीनी निवेश होने वाला था, बिग बास्केट में चीनी निवेश होने वाला था, ड्रीम इलेवन कंपनी में चीनी निवेश होने वाला था। ठीक है, ड्रीम इलेवन जो है अभी आईपीएल के स्पॉन्सर के रूप में उभरी है, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। ठीक है, तो यह जो कंपनियों को जो मिलने वाला था पैसा वो जो है नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा। इसके अलावा जो एफडीआई का जो रिपोर्टिंग किया जाएगा कि कौन से क्षेत्र में किस कंपनी ने, कौन सी चाइनीज़ कंपनी ने कितने परसेंट अधिग्रहण किया, इस पे किस तरीके से निगरानी की जाएगी, किस तरीके से रिपोर्टिंग की जाएगी, इसको लेकर भी बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है। ठीक है, इसके अलावा खुद चीन जो है वो ये कह रहा है कि आपने जो है डब्ल्यूटीओ के प्रिंसिपल का उल्लंघन किया है, विश्व व्यापार संगठन के प्रिंसिपल्स का उल्लंघन किया है, जो बाजार पहुंच की बात करते हैं, मार्केट एक्सेस की बात करते हैं, और वो इस बात की बात करते हैं कि कोई भी जो सदस्य राष्ट्र है वो दूसरे सदस्य राष्ट्र से किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा। तो आप जो है भेदभाव कर रहे हैं, आप जो है हमारी मार्केट एक्सेस को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहे हैं, इसके चलते जो है वो चीन आरोप लगा रहा है भारत पर। ठीक है, अब इसका जो है एक इसकी स्पिल ओवर इफेक्ट भी है। स्पिल ओवर इफेक्ट क्या है कि हमने अप्रत्यक्ष रूप से टारगेट किया है चीन को एफडीआई नियंत्रण के मामले में, लेकिन इससे दूसरे देशों पे भी नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, जैसे कि म्यांमार। अब मान लीजिए कोई म्यांमार से कोई एक जेन्युइन कैंडिडेट जो सदाशयता के आधार पर बोनाफाइड रूप में भारत में निवेश करना चाहता है, तो उसको भी जो है सरकारी अनुमति लेनी पड़ेगी, जिसके चलते उसका निवेश जो है नकारात्मक रूप से प्रभावित हो सकता है। ठीक है, यही कारण है कि विद्वानों का तर्क है कि हमें एक तो आशा के अनुरूप जो लिबरलाइज्ड रिजीम है, जो उदार निवेश का वातावरण है, उसको जो है बनाने की ज़रूरत है। लेकिन दूसरी ओर जो सुरक्षा और गोपनीयता से संबंधित जो चिंताएँ हैं उनको भी ध्यान में रखते हुए एक संतुलन बनाने की ज़रूरत है। तो आपको क्या याद रखना है कि हमेशा एक बैलेंस बना के रखना है ताकि हम उदारता भी बरतें, ठीक है, और उदारता के साथ जो हमारी सुरक्षा संबंधी चिंताएँ हैं उनका भी निवारण हो सके। तो ये दोनों बातें जो हैं इनको संतुलन बना के ही हम किसी भी नीति की सफलता की आशा कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो पेज नंबर छः से लिया गया है और जीएस पेपर टू में आईआर से इसका संबंध है। ठीक है, ये जो आर्टिकल है ये कनक मणि दीक्षित जी द्वारा लिखा गया है एडिटोरियल, और इसमें भारत नेपाल संबंधों, विशेष रूप से भारत नेपाल सीमा और क्षेत्रीय विवादों पर चर्चा की गई है। पिछले कुछ समय से भारत नेपाल के बीच जो है सी-, सीमा को लेकर विवाद की स्थिति बनी रही है। ठीक है, जिसमें काला पानी क्षेत्र, ठीक है, काला पानी के साथ लिम्पू धुरिया, ठीक है, लिम्पू धुरिया ये वाला क्षेत्र, इसके अलावा जो है लिपू लेक क्षेत्र, ये कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो उत्तराखंड में पड़ते हैं और इनको लेकर जो है भारत और नेपाल के मध्य तनातनी की स्थिति देखी गई है। तो ये जो एडिटोरियल है इसमें कहा गया है कि किस प्रकार से ये जो पूरा सीमा विवाद है इसको सुलझाने के लिए हमें कोशिशें करनी चाहिए और इसके लिए क्या किया जाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। संदर्भ मैंने आपको बता दिया कि भारत चीन सीमा विवाद, भारत चीन क्षेत्र विवाद देखा गया है, जिसमें लिम्पियाधुरा, ठीक है, काला पानी और दूसरे क्षेत्रों को लेकर विवाद है। कई जो आलोचक हैं वो इसमें चीन के एंगल को मुख्य रूप से खोज रहे हैं, जिसमें नेपाल के जो प्रधानमंत्री केपी ओली हैं उनकी भी नकारात्मक भूमिका देखी गई है, जिसमें उन्होंने मुख्य रूप से बहुत सारे ऐसे विवादित बयान दिए हैं जिसमें भारत और नेपाल के मध्य जो संबंध हैं वो नकारात्मक रूप से प्रभावित हुए हैं। जैसे कि उनके द्वारा कहा गया कि भगवान राम जो हैं वो नेपाल में पैदा हुए थे। ठीक है, लेकिन ये जो लेखक हैं उनका मत है कि हमें ये जो पूरा जो सीमा विवाद है, जो पूरा जो क्षेत्रीय विवाद है, इसको बहुत सावधानी से आगे बढ़ने की ज़रूरत है, जिसमें भारत को जो चीन का अत्यधिक प्रभाव वाला जो माहौल है, जिसमें वो ये सोच रहा है कि प्रत्येक जो देश है, चाहे वो नेपाल हो चाहे वो भूटान हो, सब चीन के ही प्रभाव में काम कर रहे हैं, इसको देखने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि भारत को चीन के पक्ष को लेकर बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है और नेपाल भूटान जो हैं वो स्वायत्त क्षेत्र हैं, नेपाल भूटान जो हैं स्वतंत्र देश हैं और वो अपनी जो स्वतंत्रता है, अपनी जो संप्रभुता है, वो किसी भी प्रकार से उससे समझौता नहीं करने जा रहे हैं। इसलिए हमें कोई भी सीमा विवाद संबंधी समझौता करना है, चाहे वो नेपाल से आप करें चाहे किसी के भी साथ करें, उसमें इस बात को ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि हम एक संप्रभु राष्ट्र से जो है समझौता करें और ना केवल नकारात्मकता को दूर रखें, बल्कि नेपाल जो है पूरी तरीके से चीन के प्रभाव में आ गए हैं, इस डर को भी दूर रखने की ज़रूरत है। ठीक है, इसके तहत वो एक उदाहरण दे रहे हैं कि नेपाल किस प्रकार से न केवल भारत से अपनी सीमा विवाद पर बात कर रहा है, बल्कि चीन से भी जो है उसने लिपुलेख को लेकर मतभेद जाहिर किए हैं। तो कहने की बात क्या है कि नेपाल जो है पूरी तरीके से स्वतंत्र रूप से बर्ताव कर रहा है, जिसमें जो नेपाल का जो दावा है वो 1815 की सुगौली संधि के आधार पर किया गया है। ठीक है, सुगौली की संधि जो है ब्रिटिश सरकार के मध्य हुई थी, ब्रिटिश सरकार और जो गोरखा हैं, ठीक है, नेपाल के जो गोरखा हैं उनके बीच हुई थी, जिसमें नेपाल का ये दावा है कि जो लिम्पियाधुरा जो गांव है और उसके आसपास का जो क्षेत्र है वो 1815 के बाद से ही भारत का भारत का हिस्सा ना होके नेपाल का हिस्सा रहा है और इसकी जो पुष्टि है वो वहाँ की राष्ट्रीय जनगणना, चुनावों आदि से भी होती है। साथ ही बहुत सारे भूमि संबंधी जो दस्तावेज हैं वो भी महत्वपूर्ण हैं, जिसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो नेपाल क्या है, नेपाल विविध माध्यमों से, जिसमें बहुत सारे उसके पास क्लेम्स हैं, जिसमें बहुत सारे मैप के क्लेम्स हैं, उनके माध्यम से वो एक कोशिश कर रहा है कि जो सीमा विवाद है वो नेपाल के पक्ष में जाए। ठीक है, यह जो पूरा विवाद है ये मुख्य रूप से तीन क्षेत्रों में केंद्रित है, जिसमें एक लिपुलेख दर्रा इंपॉर्टेंट है, काला पानी का एक क्षेत्र इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और साथ ही काला पानी के साथ लिम्पियाधुरा नाम का क्षेत्र है, जिनको नेपाल अपना हिस्सा मानता है और इसको लेकर नेपाल ने एक मानचित्र भी जारी किया है। ठीक है, अब इसमें मामला क्या है, तो इस मामले में आपको बहुत सरलता से आप ये समझ लीजिए कि 1816 में एक संधि हुई थी, सुगौली संधि। अब सुगौली संधि में हुआ क्या कि जो नेपाल है, नेपाली जो गोरखा हैं, नेपाली जो गोरखा हैं वो ब्रिटिश सरकार से हार गए। ठीक है, वो कंपनी से हार गए और जब वो हार गए तो नेपाल का जो पश्चिमी क्षेत्र था, ठीक है, ध्यान रखना है, नेपाल का जो पश्चिमी क्षेत्र था उसके बहुत सारे क्षेत्रों को कंपनी के अधीन छोड़ दिया गया। साथ ही यह निर्धारित किया गया कि जो नेपाल की जो पश्चिमी सीमा होगी, जो नेपाल की जो पश्चिमी सीमा होगी वो भारत और नेपाल के बीच, भारत और नेपाल के बीच काली या इसको महाकाली भी कहते हैं, महाकाली नदी के द्वारा निर्धारित की जाएगी। तो 1815-16 में कहा जा रहा है कि भारत नेपाल की जो पश्चिमी सीमा है या नेपाल की पश्चिमी सीमा या भारत नेपाल सीमा, वो काली महाकाली नदी द्वारा निर्धारित की जाएगी। लेकिन एक काली महाकाली नदी कहाँ से शुरू होती है, कहाँ से उद्गम होती है, इसको लेकर बहुत ज़्यादा सहमति नहीं है। ठीक है, यही पूरे विवाद का कारण है, जिसमें जो काली नदी है, नेपाल का मत है, ठीक है, नेपाल क्या कह रहा है, नेपाल कह रहा है कि मान लीजिए काली नदी है तो काली नदी जो है इधर मान लीजिए नेपाल है, इधर मान लीजिए भारत है, तो नेपाल का ये कहना है कि काली नदी जो है थोड़ा इधर से बहती है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला क्षेत्र हो गया नेपाल का। भारत का क्या कहना है कि भारत का ये कहना है कि नहीं, ये जो काली नदी है वो यहाँ से ना बह के थोड़ा इधर से बहती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि भारत का ये दावा है, यहाँ पे अगर हम एक मैप बनाएँ एन ई एस डब्ल्यू करके, ठीक है, तो भारत का कहना है कि जो काली नदी है वो थोड़ा पूर्व की तरफ बह रही है, ठीक है, और नेपाल का कहना है कि नहीं, काली नदी जो है थोड़ा और पश्चिम की तरफ बह रही है। इसके चलते इन दोनों के बीच का जो क्षेत्र है वो पूरा विवादित हो गया है, ठीक है, और दोनों ही जो है अपने अपने मैप्स द्वारा ये दावा कर रहे हैं, जिसमें काली नदी के लेकर दोनों में विवाद है कि वो बह कहाँ से रही है। और इस काली नदी के बहने के क्षेत्र के बीच के जो क्षेत्र हैं, जिसमें काला पानी, जिसमें लिपू लेक, ठीक है, और जिसमें जो है काला पानी, लिपू लेक और, और अन्य क्षेत्र जो शामिल हैं वो पूरे विवाद में आ गए हैं, ठीक है। तो ये जो है पूरा विवाद है, जिसमें नदी कहाँ से शुरू हो रही है इसको लेकर पूरा विवाद है, जिसमें लिम्पी धुरी, लिम्पियाधुरा, जिसमें काला पानी और लिपू लेक महत्वपूर्ण है। और ये जो काली नदी है वो काली नदी का उद्गम कहाँ से हो रहा है इसको लेकर जो है दोनों में विवाद की स्थिति है, ठीक है। ये जो काला पानी जो क्षेत्र है इसमें चीन का एंगल भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो काला पानी जो क्षेत्र है ये एक तरीके का ट्राई जंक्शन है, ठीक है। ट्राई जंक्शन का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो है तीन देश मिलते हैं, जिसमें इधर की तरफ से चीन आ जाता है, इधर की तरफ से नेपाल आ जाता है और इधर की तरफ से भारत आ जाता है, ठीक है। तो अगर भारत का ये डर है कि अगर ये नेपाल के पास चला गया तो हो सकता है चीन इस पर नियंत्रण कर ले, ठीक है। यही कारण है कि भारत काला पानी से अपने जो अधिकार है उसको छोड़ने को तैयार नहीं है, ताकि इस क्षेत्र के माध्यम से चीन पर नियंत्रण रखा जा सके, ठीक है। दूसरी ओर नेपाल भी जो है इसको छोड़ने को तैयार नहीं है और यही कारण है कि दोनों के बीच विवाद की स्थिति है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं पूरा जो एरिया है किस प्रकार से लिपुलेख, काला पानी और लिम्पियाधुरा किस प्रकार से नदी कहाँ से शुरू हो रही है इसको लेकर विवादित है, ठीक है। अब हुआ क्या कि 1950 से ही जो है ये क्षेत्र विवादित था, लेकिन 1960 में हुआ क्या कि चीन आक्रमण का खतरा विद्यमान हो रहा था भारत के ऊपर। इसी के चलते भारत ने 1960 के बाद काला पानी क्षेत्र को अपने क्षेत्र में शामिल कर लिया। इसका मतलब क्या हुआ कि वहां पे जो है भारतीय सेना प्रवेश कर गई और उसने वहां पे अपना बेस बना लिया। काठमांडू का ये मत है कि 1960s में चूंकि हम जो है बहुत ज़्यादा विकसित नहीं हुए थे और हमने जो है भारत के हित को समझा, इसी वजह से जो है हमने कोई प्रश्न नहीं उठाया, ठीक है, जिसको नेपाल की अब कमी नहीं समझना चाहिए, ठीक है। उन्होंने कहा कि हमने जो है 1960 से ही आप इस बात को ध्यान में रखे हुए थे, लेकिन हमें लगा कि भारत पे जो है चीन का खतरा है, इसलिए हमने जो है काला पानी क्षेत्र पर आपके अधिकार को मान लिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो आपका ही हो गया, ठीक है।
केवल अधिकार के दाव आधार पर ही आप दावा नहीं कर सकते, क्योंकि अगर इस आधार पर दावा करेंगे तो चीन ने जो है स्वतंत्रता के पश्चात से ही भारत के अक्साई चीन क्षेत्र को अपने क्षेत्र में रख रखा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अक्साई चीन चीन का भाग हो गया। ठीक है, अब ये जो पूरा जो विवाद था इसको सुलझाने के लिए 2014 में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा एक बॉर्डर वर्किंग ग्रुप का निर्माण किया गया था। बॉर्डर वर्किंग ग्रुप में ये कहा गया कि हम जो है जो विदेश मंत्री हैं उनके स्तर पे वार्ता करेंगे, और हमने ये कोशिश करी कि जो विदेश सचिव हैं वो भी इस स्तर पे वार्ता करेंगे। यानी पूरे विवाद को सुलझाने के लिए एक बॉर्डर वर्किंग ग्रुप का निर्माण किया गया और नेपाल ये कहता है कि इसकी बैठक को बुलाया जाना चाहिए ताकि शांतिपूर्ण मामला सुलझ जाए। ठीक है, जिस प्रकार से भारत ने दूसरे देशों के साथ अपने विवाद को सुलझाने का प्रयास किया है, जैसे कि बांग्लादेश आदि। ठीक है, अब यही कारण है कि इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको किए जाने की लगातार वकालत की जाती है। तो क्या-क्या किया जाना चाहिए, इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने चाहिए। पहली चीज़ तो यह है कि ये जो सीमा विवाद है वो सीमा विवाद इस प्रकार से आगे ना बढ़ जाए कि भारत और नेपाल के बीच जो संबंध है वो पूरी तरीके से खराब हो जाए। यही कारण है कि सीमा विवाद को काफ़ी मैच्योरिटी से, काफ़ी परिपक्वता से जो है हल किए जाने की ज़रूरत है, जिसमें अनेक जो बैक चैनल डिप्लोमेसी हैं, जैसे कि नागरिक संवाद आदि, विद्वानों का संवाद आदि, इसके माध्यम से दूर करने की ज़रूरत है। साथ ही सीमा विवाद को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बहुत ज़्यादा भावनात्मक मुद्दा नहीं बनना चाहिए, क्योंकि इससे नेपाल में भारत के विरुद्ध और भारत में नेपाल के विरुद्ध जो भावनाएं हैं वो भड़क सकती हैं। तो इस बात को ध्यान रखना है। इसके अलावा जो हमने 2014 में वार्ता के लिए बॉर्डर वर्किंग ग्रुप की बात कही थी, उसके तहत विदेश मंत्रियों की बैठक को बुलाया जाना चाहिए। ठीक है, और इसमें ऐतिहासिक दस्तावेजों जैसे कि सुगौली संधि वगैरह है, प्रशासनिक रिकॉर्डों, मानचित्र आदि के आधार पर अंतिम निर्णय लेना चाहिए। ठीक है, साथ ही अगर जब तक अंतिम फैसला नहीं होता है, जब तक अंतिम फैसला नहीं किया जाता है, तब तक ये जो पूरा जो क्षेत्र है इसको डीमिलिटराइज करने की ज़रूरत है। ठीक है, डीमिलिटराइज करने का मतलब क्या हुआ कि ये पूरा जो क्षेत्र है, जैसे कि लिम्पियाधुरा आदि का क्षेत्र, इसको शांति और तीर्थ स्थल घोषित किया जाना चाहिए और जो सेना वहाँ पे अभी विद्यमान है उसको हटा लिया जाना चाहिए। साथ ही भारत की जो योजना है कि कैलाश मानसरोवर के लिए जो रूट है वो इस क्षेत्र से खोला जाना चाहिए, उसको भी तीर्थ यात्रियों के लिए खोला जा सकता है। शर्त यही होनी चाहिए कि यहाँ पे सेना नहीं रहेगी, ताकि पूरा जो क्षेत्र है वो शांति और तीर्थ स्थल घोषित किया जा सके। तो ये कुछ उपाय हैं जिनके माध्यम से भारत नेपाल सीमा विवाद को जो है सरलता से और बहुत परिपक्वता से हल किया जा सकता है। ठीक है, चलिए अगला आर्टिकल देख लेते हैं। अगला जो हमारा आर्टिकल है वो पेज नंबर सात से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी से और सोशल जस्टिस दोनों से है। ठीक है, हाल के समय में भारत में जो आपराधिक न्याय प्रणाली है, क्रिमिनल जस्टिस जो सिस्टम है, आपराधिक न्याय प्रणाली, उस पूरी आपराधिक न्याय प्रणाली पे जो है बहस छिड़ी हुई है। अभी बहस किस प्रकार की है, तो हुआ क्या कि अभी हाल में ही, ठीक है, जुलाई में जो गृह मंत्रालय है एमएचए, उसके द्वारा भारत में आपराधिक न्याय प्रणाली को नया रूप देने के लिए, आपराधिक न्याय प्रणाली में पूर्ण रूप से सुधार करने के लिए एक नवीन समिति का गठन किया गया। रणवीर सिंह एक व्यक्ति हैं, ठीक है, रणवीर सिंह की अध्यक्षता में। तो ये जो रणवीर सिंह समिति है, यह जब गठित हुई उसके बाद से ही जो है इसकी लगातार आलोचना की जा रही है और ये आलोचना किस किस बिंदु पे की जा रही है इसको समझने की ज़रूरत है। तो ये जो पूरा जो आर्टिकल है वो इसी बात को बताता है कि किस प्रकार से हमने जल्दबाजी में जो रणवीर सिंह कमेटी स्थापित की कोविड नाइन्टीन के दौर में, वो किस प्रकार से बहुत ज़्यादा अच्छे परिणाम लेने वाली नहीं है। और आपराधिक न्याय प्रणाली जिसके तहत हम जेल को शामिल करते हैं, जिसके तहत न्यायालय की पूरी व्यवस्था आती है, जिसके तहत पुलिस की पूरी व्यवस्था आती है, ठीक है, और जिसके तहत न्यायालय का पूरा ट्रायल सिस्टम काम करता है, उस पूरे में अगर हमें सुधार करना है तो इसके लिए और हमें व्यापक विचार विमर्श की आवश्यकता है, ना कि एक कमेटी बना के उसे जल्दी में सॉल्व किया जाए। ठीक है, तो ये जो पूरा आर्टिकल है उसमें इस बात पे बहस की गई है, चलिए इसको देख लेते हैं। ठीक है, संदर्भ मैंने आपको बता दिया कि गृह मंत्रालय द्वारा भारत में आपराधिक कानूनों में सुधार के लिए एक समिति गठित की गई है जिसका नाम है रणवीर सिंह समिति। अब इसकी जो आलोचना है वो विभिन्न आधारों पर हो रही है। पहली बात क्या कि पहली जो प्रक्रिया है कि कोविड नाइन्टीन के दौर में जब पूरे भारत में जो लोग हैं अपने घरों में कैद हैं, कहीं जा नहीं पा रहे हैं, उसमें आप जिस प्रकार से पूरी प्रक्रिया को गोपनीय तरीके से कर रहे हैं उससे बहुत ज़्यादा भागीदारी संभव नहीं हो पाएगी। ठीक है, अब इसमें जो कंसल्टेशन की प्रोसेस अपनाई गई है, जो परामर्श की जो प्रक्रिया अपनाई गई है जिसमें लोगों से मांगा गया है सुझाव, वो जो पूरी जो परामर्श की प्रक्रिया है वो ऑनलाइन भागीदारी पे आधारित है। लेकिन लेखिकाओं का मत है कि भारत में मात्र 40% ही ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास इंटरनेट है और ज़्यादातर जो महिलाएं हैं वो इसे यूज़ नहीं करती हैं। दूसरी तरफ कश्मीर आदि क्षेत्रों में इंटरनेट शटडाउन की स्थिति है। ठीक है, बहुत सारे दस्तावेज और जो कमेटी की जो रिपोर्ट होती हैं वो इंटरनेट पे उपलब्ध नहीं है, जैसे कि लॉ कमीशन की रिपोर्ट, और जो भी उपलब्ध है इंटरनेट आदि पे वो ज़्यादातर अंग्रेजी में है। क्योंकि भारत में मात्र 10% जनसंख्या ही अंग्रेजी को बोल पाने में, अंग्रेजी को समझ पाने में सक्षम है, इसके चलते अगर हम कोविड नाइन्टीन के दौर में कमेटी को बनाएंगे तो ज़्यादातर जो लोग हैं इसमें भाग नहीं ले पाएंगे। ठीक है, विशेषकर जितनी भी जो बातें हो रही हैं जिसमें ऑनलाइन आपको जो है सुझाव देने हैं, ऑनलाइन जो सुझाव देंगे वो जो है इंटरनेट के द्वारा देंगे, और ज़्यादातर जो लोग हैं अंग्रेजी समझने वाले वो शहरों में ही रहते हैं। इसका मतलब हुआ कि ग्रामीण क्षेत्र भी इससे बाहर हो जाएगा। ठीक है, अब अगर भारत में आपराधिक कानूनों के बारे में बात करें या फिर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के बारे में बात करें तो इसमें बहुत सारे कानून शामिल होते हैं, जिसमें भारतीय दंड संहिता आईपीसी 1860 की, इंडियन एविडेंस एक्ट 1872, आपराधिक प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी, ठीक है, 1973, एससी एसटी एक्ट 1989, दहेज निवारण अधिनियम 1961 आदि शामिल होता है। इसके तहत जैसा कि मैंने आपको बताया पुलिस व्यवस्था, न्यायालय, जेल आदि शामिल होता है, जिसमें जो न्यायालय हैं उनमें जो ट्रायल वगैरह जो किया जाता है वो सजा का जो पूरा जो निर्धारण की जो प्रक्रिया है, सबूत इकट्ठे करने की जो प्रक्रिया है, किसी दोषी पर आरोप लगाने की प्रक्रिया है, उस दोषी को आरोपी सिद्ध करने की जो पूरी प्रक्रिया है, जो पूरे जो ट्रायल होता है वो पूरा का पूरा जो है आपराधिक न्याय प्रणाली का हिस्सा है। भारत में जो लॉर्ड मैकाले हैं, थॉमस मैकाले, वो सी आर, I P C वगैरह के जनक माने जाते हैं, आपराधिक कानूनों के जनक माने जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि 1850 से जो है ये कानून लागू हैं, लेकिन वर्तमान में बहुत सारे कारणों के चलते, बहुत सारे रीजंस के चलते जो है इसमें सुधार की आवश्यकता महसूस की जा रही है। ठीक है, अब इसमें कौन-कौन से पॉइंट दिए जा सकते हैं, तो एक पॉइंट तो ये दिया जा सकता है कि ये जितने भी कानून बनाए गए हैं ये औपनिवेशिक मानसिकता के हैं, जैसे कि 1860 का आईपीसी, इसको 1860 में बनाया गया था और आज जो है इसको 150 से ज़्यादा साल हो चुके हैं। एक बात ये। दूसरा, चूंकि इनको बहुत पहले बनाया गया था इसलिए बहुत सारे कानून जो हैं अब किसी काम के नहीं रह गए हैं। इसके चलते एक बड़ी संख्या में जो मामले हैं वो लंबित हो जाते हैं और बड़ी संख्या में जो है अंडर ट्रायल की समस्या देखने को मिलती है। ठीक है, अगर कुछ आंकड़ों के बारे में बात किया जाए तो national crime records bureau NCRB की 2015 की रिपोर्ट कहती है कि भारतीय जेलें जो हैं 114% कैदियों को बंद किए हुए हैं। यानी अगर किसी जेल में 100 कैदी रखे जाएं तो वहां पे 100 की जगह 114 कैदी हैं। इसके अलावा जो है जो कैदियों पे जो मुकदमे चल रहे हैं उसमें सड़सठ फीसदी मुकदमों को कोई फैसला नहीं हुआ है। ठीक है, ज़्यादातर जो कैदी हैं वो निरक्षर या दसवीं तक पढ़े हुए हैं और न्यायिक प्रणाली में लगभग साढ़े तीन सौ करोड़, सॉरी, तीन, साढ़े तीन करोड़ जो मामले हैं वो लंबित हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि भारतीय जो पूरी अपराध प्रणाली है, क्रिमिनल जस्टिस जो सिस्टम है, वो पूरी तरीके से अप्रभावी होने की कगार पे है, जिसके चलते बहुत सारी समितियाँ जैसे कि मलिमत समिति, माधव मेनन कमेटी, ठीक है, उन सब के द्वारा ये कोशिश किया गया कि इसमें सुधार किया जाए, इसमें कमियाँ की जाएँ। तो जो ये रणवीर सिंह कमेटी स्थापित हुई है, इसमें बहुत सारी और भी कमियाँ हैं जिनको समझने की ज़रूरत है, ठीक है। जैसे कि ये समुदाय जो, ये जो समिति है, ये विविध समुदायों का प्रतिनिधित्व नहीं करती, जैसे कि एस सी एस टीज, महिलाएँ, धार्मिक समूह, इनका प्रतिनिधित्व नहीं है। इसमें बहुत सारे श्रमिक वर्गों का, अल्पसंख्यक समुदाय की भागीदारी भी सुनिश्चित नहीं हो पा रही है। ज़्यादातर जो कमेटी के सदस्य हैं वो नॉर्थ इंडिया के हैं, जिससे दक्षिण भारत, पूर्वी भारत के क्षेत्रों के समावेशन की कमी है। इसमें धार्मिक अल्पसंख्यक, दलित आदिवासियों के साथ महिलाएँ, ट्रांसजेंडर, एलजीबीटी समुदाय के लोग, वो भी जो है भाग नहीं ले पा रहे हैं, जबकि पुलिस हिंसा वगैरह का सबसे ज़्यादा जो सामना जो है उन्हीं को लेके करना पड़ता है। इसके अलावा जो समिति है वो बहुत जल्दबाजी में गठित की गई है, जिसमें उसके क्या नियम कानून हैं, किन शर्तों के आधार पे उनको गठित किया गया है, टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या है, वो क्लियर नहीं है। सबसे बड़ी जो आलोचना इस समिति की की जा रही है वो ये की जा रही है कि जो विधि आयोग है, जो ज़्यादा बेहतर निकाय है कानून को मनाने के मामले में, कानून को सुधारने के मामले में, उसको ये जिम्मेदारी ना देके रणवीर सिंह समिति को ये दी गई है, जो सही नहीं है। ठीक है, इससे जो है जो समिति है उसकी स्वतंत्रता का, स्वायत्तता का प्रश्न खड़ा उठता है। ठीक है, और गृह मंत्रालय जो है इस पे नियंत्रण रख रहा है अथवा नहीं रख रहा है, इसको देखे जाने की जरूरत है। यही कारण है कि बहुत सारी आलोचना की बातें कही जा रही हैं, जिसमें यह तर्क देने पे बल दिया गया है कि हमें सारी जो प्रक्रिया है उसको सार्वजनिक बनाने की, ज़्यादा से ज़्यादा विचारों को लेने की, वाद विवाद के साथ करने की ज़रूरत है, ताकि जो पूरी लोकतांत्रिक प्रक्रिया है इसको और बेहतर बनाया जा सके। ठीक है, तो इस पे हम पहले भी काफ़ी चर्चा कर चुके हैं, कुछ पॉइंट्स हमने इसमें ऐड किए। ठीक है, अब कुछ फैक्चुअल डिटेल्स देख लेते हैं। तो अभी हाल में ही एक संस्था है, एक कंपनी है जिसका नाम है सर्फ शार्क। ठीक है, क्या नाम है कंपनी का नाम? सर्फ शार्क। इसके द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट जारी की गई है जिसका नाम है digital quality of life index. तो digital quality of life index कौन सी कंपनी द्वारा लाया गया है, कौन सी संस्था द्वारा लाया गया है? तो सर्फ शार्क द्वारा लाया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि जो इंटरनेट गुणवत्ता है, ठीक है, इंटरनेट गुणवत्ता जिसमें इंटरनेट की स्पीड और दूसरी बातें शामिल होती हैं, उसमें भारत का स्थान काफ़ी लो, काफ़ी नीचा है और पिचासी देशों में जिसमें इक्यासी प्रतिशत वैश्विक जनसंख्या शामिल है, उसमें भारत सेवेंटी नाइन्थ स्थान पे आता है, यानी नीचे से भारत का स्थान छेवां है।
ठीक है, नीचे से छठा स्थान है इंटरनेट गुणवत्ता के मामले में, और ग्वाटेमाला, श्रीलंका जैसे भी देश जो हैं भारत से ऊपर हैं। तो ये भारत में इंटरनेट गुणवत्ता को लेकर काफ़ी प्रश्न खड़े करता है। इसके अलावा जो दूसरी जो खबर है उसमें रेलवे के द्वारा जो है अब अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स यूएवीज का प्रयोग किया जा रहा है, जिसमें जो रेलवे की जो प्रॉपर्टी है, ठीक है, रेलवे की जो संपत्ति है, जिसमें यार्ड की संपत्ति हो गई, कोई कूड़ा करकट डाल डाल रहा है, या रेलवे के क्षेत्र में मान लीजिए कोई किसी प्रकार की जुआ खेल रहा है, कचरा फेंक रहा है, ठीक है, किसी तरीके की अनैतिक गतिविधियां कर रहा है, कोई सामान चुरा रहा है, कोई सुरक्षा संबंधी जो है प्रश्न है, तो इन सब के निवारण के लिए यूएवी ने निंजा नाम के यूएवी की सहायता ली है, अनमैन्ड यूरियल व्हीकल की सहायता ली है, जिसके माध्यम से ऐसे बहुत सारे काम किए जा सकते हैं जो मानव के द्वारा नहीं हो सकते। ठीक है, जिसमें विशेषकर आपदा प्रबंधन के काम जो है महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है। अब हम कुछ प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, पूर्वी भूमध्य सागर में गैस संसाधनों का दोहन करने के लिए निर्मित East Med gas forum, East Med gas forum में निम्नलिखित में से कौन से देश शामिल नहीं हैं? साइप्रस, मिस्र, ग्रीस, इजराइल, टर्की की फिलिस्तीन। केवल छः, केवल पाँच छः, केवल एक तीन के उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें तुर्की को छोड़ के सभी देश शामिल हैं। यही कारण है कि ये काफ़ी तनाव का इशू बना हुआ है पूर्वी भूमध्य सागर क्षेत्र में। ठीक है, इस पर हमने पहले भी चर्चा की थी। ठीक है, जिसमें विशेषकर जो टर्की है और विशेषकर जो ग्रीस है, इन दोनों के बीच जो है विवाद देखा गया है। पूर्वी भूमध्य सागर क्षेत्र में जो गैस के जो भंडार मिले हैं उसको लेकर, गैस के भंडार किसके हैं इसको लेकर जो है टर्की एक तरफ आ गया है, ग्रीस दूसरी तरफ आ गया है। ठीक है, ग्रीस की सहायता करने के लिए जो है फ्रांस आ गया है। ठीक है, इसके अलावा इसमें साइप्रस आदि की भी भूमिका देखी जा रही है। ठीक है, तो पूर्वी भूमध्य सागर में गैस को लेकर जो पूरा विवाद देखा जा रहा है, इसी को लेकर ये हमारा एडिटोरियल आया है पेज नंबर छः पर। ठीक है, इसी पे हमने एक क्वेश्चन बनाया है। ठीक है, अब यहाँ पे जो है एक पाइपलाइन प्रस्तावित है जिसमें साइप्रस, मिस्र, ग्रीस, इजराइल, इटली, जॉर्डन, फिलिस्तीन जैसे देश शामिल हैं और इनकी योजना ये है कि पूर्वी भूमध्य सागर के जो गैस के रिजर्व हैं उससे गैस ले जाके यूरोप को जो है हमें आपूर्ति की जाए, ताकि अभी यूरोप जो गैस के लिए जो रूस पर जो निर्भर है उसकी आप जो निर्भरता है वो कम की जा सके। लेकिन ये गैस रिजर्व हैं किसके, इसको लेकर ग्रीस में, इसको लेकर साइप्रस में, इसको लेकर टर्की में जो है पूरी तरीके से विवाद की स्थिति देखी जा रही है, जिसको सुलझाने की ज़रूरत है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गर्भधारण पूर्व प्रसव पूर्ण निदान तकनीक लिंग चयन प्रतिषेध अधिनियम, इसको शॉर्ट में कहा जाता है पीसीपीएनडीटी एक्ट 1994। इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गर्भधारण पूर्व और प्रसव पूर्ण निदान तकनीक लिंग चयन प्रतिषेध अधिनियम पीसीपीएनडीटी एक्ट 94 ऐसा अधिनियम है जो कन्या भ्रूण हत्या और गिरते लिंगानुपात को रोकने के लिए लागू किया गया था। यह अधिनियम गर्भाधान से पहले और बाद में लिंग की जांच पर रोक लगाने का प्रावधान करता है। इस अधिनियम के तहत प्रसव पूर्ण गर्भाधान लिंग निर्धारण सुविधाओं के संदर्भ में विज्ञापन आदि दिया जाना शामिल नहीं है, जो इसकी सबसे बड़ी सीमा है। इसमें असत्य कथन की हमें पहचान करनी है, तो इसमें पहला और दूसरा कथन एकदम सही है, तीसरा कथन गलत है। ठीक है, तो केवल बी इसका आंसर होगा। पीसीपीएनडीटी जो एक्ट है वो उस पर एक आर्टिकल आया है पेज नंबर सात पे, जिसमें कोविड नाइन्टीन के दौरान कोविड नाइन्टीन के दौरान केंद्र सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था। ठीक है, नोटिफिकेशन जारी किया था और नोटिफिकेशन में कहा गया था कि जो पीसीपीएनडीटी एक्ट है उसके तहत जो बहुत सारे जो अल्ट्रासाउंड क्लिनिक वगैरह काम करते हैं और उन अल्ट्रासाउंड क्लिनिक वगैरह को समय समय पर जो रिपोर्ट देनी पड़ती है, चूँकि कोविड नाइन्टीन का टाइम चल रहा है इसलिए आप जो है रिपोर्ट थोड़ा लेट से जमा कर सकते हैं। तो ये जो केंद्र सरकार ने जो नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें पीसीपीएनडीटी एक्ट में थोड़ी ढील देने की बात कही गई, उसी की आलोचना की गई है। ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया कि 94 का जो पीसीपीएनडीटी एक्ट है वो कन्या भ्रूण हत्या और गिनते लिंगानुपात को रोकने के लिए है, जिसमें प्रसव के पहले लिंग आधार पर लिंग के निर्धारण पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसके तहत जो अल्ट्रासाउंड तकनीक वगैरह है उसके माध्यम से लोग जो अपना भ्रूण का लिंग जान लेते थे और उसके बाद गर्भपात करा लेते थे, उसको ये रोकता है, जिसके तहत कोई भी प्रयोगशाला या केंद्र जो है इसका अल्ट्रासोनोग्राफी नहीं कराएगा और ना ही जो है उनके रिश्तेदार या गर्भवती महिला को भ्रूण के लिंग को बताएगा। जो भी व्यक्ति ऐसा करेगा उसको सजा होगी। और ऐसे क्लिनिक, ठीक है, ऐसे क्लिनिक जो इस संबंध में प्रचार भी करते हैं, ठीक है, कि यहाँ पे जो है गर्भधारण के संबंध में लिंग की जांच होती है, उनको भी जो है सजा के दायरे में लाया गया है और ऐसे कार्य में संलग्न होने पे तीन साल की कैद या दस हजार तक का जुर्माना हो सकता है। तो कहने की बात क्या हुई, एक तो हमने भ्रूण हत्या पर रोक लगाने के लिए जो है अल्ट्रासाउंड का प्रयोग गर्भ लिंग धारण के लिए या गर्भ लिंग की जांच के लिए करने पर प्रतिबंध लगाया। दूसरा, अगर इस संबंध में कोई प्रचार करता भी है तो उसको भी जो है रोका गया है।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। इतिहास में चर्चित रहा मेस्टन अवार्ड, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मेस्टन अवार्ड किससे संबंधित है? केंद्र राज्य वित्तीय संबंध निर्धारण, क्राउन और भारतीय रियासत के बीच संबंध निर्धारण, श्रम सुधार, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका संबंध है केंद्र राज्य वित्तीय संबंध निर्धारण से, ठीक है। और ये जो है आज पेज नंबर सात पे जीएस पेपर वन का एक पार्ट है, जिसमें हंड्रेड ईयर एगो आर्टिकल में मेस्टन अवार्ड की चर्चा है। मेस्टन अवार्ड मुख्य रूप से क्या है? तो हुआ क्या कि भारत में 1870s के बाद से किस प्रकार से केंद्र सरकार और किस प्रकार से जो राज्य सरकारें हैं उनके बीच वित्त का बंटवारा किस तरीके से हो, इसको लेकर बहुत सारे प्रावधान किए गए, ठीक है, जिसमें मेयो वगैरह ने प्रस्ताव दिए, ठीक है। उसके बाद 1892 का अधिनियम आया, 1909 का अधिनियम आया, 1919 का अधिनियम आया। तो 1919 के अधिनियम के तहत ही ये मेस्टन अवार्ड जो है घोषित किया गया था, जिसमें केंद्र और राज्य के मध्य किस प्रकार से धन का बंटवारा किया जाए इसको लेकर इन्होंने प्रावधान किए थे, ठीक है। तो ये जो है पूछा जा सकता है, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत में उच्च न्यायालयों में जजों की नियुक्ति कोलेजियम व्यवस्था के तहत की जाती है। कोलेजियम व्यवस्था को संविधान के अनुच्छेद 124 का अनुसमर्थन हासिल है। तो सत्य कथन की पहचान करनी, केवल एक, केवल दो, दोनों की कोई नहीं। तो इसमें पहला कथन तो सत्य है लेकिन दूसरा गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल एक। ये क्यों लिया है? तो अभी हाल में ही सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो है छह एडवोकेटों को हाई कोर्ट जज के रूप में नियुक्ति के संदर्भ में सहमति कही गई है और ये जो सहमति है वो एक कोलेजियम के द्वारा दी जाती है, ठीक है। कोलेजियम व्यवस्था क्या है? तो देश की अदालतों में जजों की नियुक्ति की एक प्रणाली है जिसे कोलेजियम व्यवस्था कहते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोलेजियम व्यवस्था जो है उसका जो उद्भव है वो सुप्रीम कोर्ट के केसेस के माध्यम से हुआ है, जिसमें फर्स्ट जजेस केसेस, सेकंड जजेस केसेस, थर्ड जजेस केसेस इनके माध्यम से हुआ है और संविधान वगैरह में इसका उल्लेख नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, संविधान वगैरह में इसका कोई उल्लेख नहीं है, जिसमें जो जज की जो नियुक्ति है उसमें चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जज हों चाहे हाई कोर्ट के जज हों, उनकी नियुक्ति और उनके तबादलों का जो फैसला है कोलेजियम के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा हाई कोर्ट से कौन से जज प्रोन्नत होकर सर्वोच्च न्यायालय जाएंगे, ये फैसला भी कोलेजियम करता है, ठीक है। जिसमें जो चार जजों की जो वरिष्ठ पीठ होती है, ठीक है, कोलेजियम में कौन-कौन होते हैं? तो जो सीजेआई होते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, वो हेड होते हैं, ठीक है, मुख्य होते हैं, प्रमुख होते हैं। और चार जो वरिष्ठतम जज होते हैं उनके बाद जो चार सबसे सीनियर जज होते हैं, इनको मिला के कुल पांच सदस्यों की एक समिति बनती है जो निर्धारित करती है कि कौन जज बनेगा और किसका तबादला कहाँ पे होगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एशियाई विकास बैंक या जिसको शॉर्ट में एडीबी कहा जाता है, एडीबी के संदर्भ में असत्य कथन की पहचान करनी है। एशियाई विकास बैंक की स्थापना का उद्देश्य एशिया प्रशांत क्षेत्र में आर्थिक सामाजिक विकास को गति देना है। एडीबी द्वारा अब तक केवल एशियाई क्षेत्र में ही ऋण दिए गए हैं। एशियाई विकास बैंक के सदस्यों में एशिया के साथ दूसरे महाद्वीपों के देश भी शामिल हैं। उक्त सभी कथन असत्य हैं। ठीक है, तो असत्य कथन आपको देखना है, तो इसमें बी कथन असत्य है, जिसमें इसके द्वारा केवल एशियाई क्षेत्र में ही नहीं बल्कि एशिया पैसिफिक और दूसरे क्षेत्रों में भी ऋण दिया गया है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन क्यों लिया, तो इसलिए लिया क्योंकि जो भारत में जो निर्वाचन आयुक्त थे अशोक लवासा, अब जो है वो एडीबी में नियुक्त होने वाले हैं और उनको जो है वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट ऑफर की गई है। ठीक है, इसके चलते जो है उन्होंने निर्वाचन आयोग से अब इस्तीफा भी दे दिया है और अब वो एडीबी जल्द ही ज्वाइन करेंगे। ठीक है, एडीबी के बारे में एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना 1966 में हुई थी। इसकी जो मुख्यालय है वो मनीला फिलीपींस में है और सबसे ज़्यादा जो इसमें शेयर हैं वो जापान के हैं। ठीक है, इसकी जो स्थापना है वो एशिया प्रशांत क्षेत्र में आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए की गई थी और वर्तमान में पूरी दुनिया में विशेषकर विकासशील देशों के बीच जो अवसंरचनात्मक विकास आदि होता है उसकी आवश्यकताएं पूरी करने के लिए काम करता है। ठीक है, इसके जो सदस्य राष्ट्र हैं वो 68 हैं और अभी हाल में ही न्यू जो एक प्रसिद्ध प्रशांत महासागर का द्वीप है उसने इसकी सदस्यता ली थी। ठीक है, अब लास्ट ईयर का एक क्वेश्चन कर लेते हैं। सुप्रसिद्ध चित्र बणी ठणी किस शैली का है? बूंदी शैली, जयपुर शैली, कांगड़ा शैली की किशनगढ़ शैली? तो इसका उत्तर है किशनगढ़ शैली। ठीक है, जो ये किशनगढ़ शैली का है जिसमें राजा सावंत सिंह एक थे। ठीक है, किशनगढ़ शैली के तहत राजा सावंत सिंह जो थे उनकी एक प्रेमिका थी जिनका नाम था बनी थनी। ठीक है, इनको इंडियन मोनालिसा भी कहा जाता है और इंडियन मोनालिसा के तहत जो है इनकी पेंटिंग किशनगढ़ शैली के तहत काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन पहला है, यह आवश्यक है कि विभिन्न सीमा विवादों को एक साथ एक मंच पर आकर कूटनीतिक माध्यम से सुलझाने का प्रयास किया जाए, क्योंकि एक पक्षीय कार्यवाही किसी भी विवाद को सुलझाने का एक उपाय नहीं हो सकती है। भारत नेपाल क्षेत्रीय संबंधों व सीमा विवादों की पृष्ठभूमि में चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। दूसरा क्वेश्चन, अप्रैल 2020 में घोषित नवीन विदेशी प्रत्यक्ष नीति यूँ तो संदिग्ध चीनी निवेशकों को रोक पाने में सक्षम होगी, तथापि ऐसी कई और चुनौतियाँ हैं जिनके निवारण की आवश्यकता है। भारत में एफडीआई क्षेत्र में हालिया घटनाक्रमों व नीतिगत बदलावों की पृष्ठभूमि में आलोचनात्मक समीक्षा करें।
तो दोनों के दोनों जो क्वेश्चन है आपको 250 शब्द और 15 अंक में लिखना है। साथ ही ये कोशिश करनी है कि जो हमने डिस्कशन किया है उसको आप एक बार और देखें, तब ये उत्तर आप बेहतर ढंग से लिख पाएंगे। ठीक है, चलिए तो आज के आज के इस सत्र में फिलहाल इतना ही। तब तक के लिए बने रहिए BYJUs आईएएस पे। धन्यवाद।